जैसे ही सत्ता के शिखर पर चन्नी पहुचे है चरंजी सिंग चन्नी आरुपों की जड़ी भी लगने लगी है बीजेपी के नेता अमित माल भी ए आईटी सेल के हेड है देखिए क्या कुछ लिखा उन्होंने कॉंग्रेस द्वारा चुने गए सीम चरंजी सिंग चन्नी को तीन साल पूराने हैस्टेग मीटू मामले में कारवाई का सामना करना पड़ा उन्होंने कतित तोर पर 2018 में एक महिला आईएस अधिकारी को आपत्ती जनक मैसेज भेजा था इसे छुपा लिया गया था लेकिन पंजाब महिला आयोग द्वारा नोटिस भेजे जाने पर मामला फिर से सामने आया ये अमित मालविये बीजेपी नेता का बड़ा हमला चरंजी सिंग चन्नी पर अभी मुख्यमंत्री पाद कि उन्होंने शपद भी नहीं लिये जगविंदर और देखिये किस तरीके से बीजेपी ने उन पर हमले शुरू कर दिया है देखिये ये हमला ने ये वास्तिक पता है वाके ही ऐसा हुआ था वास्तम में ऐसा हुआ था एक महिला आईएस अधिकारी जो की इनके ही अधीन काम करती थी उन्होंने ये का था कि चरंजी चन्नी इनको रात को जो है वे बे टाइम जो है कुछ ऐसे अपतिजनक मैसेज भेजते हैं कि जो गरिमा के लाइक नहीं होते हैं और ये उनी भिवाके मंत्री थे ये मामला जब मुखे मंत्री के पास पहुचा तो अमरिंदर सिंग ने सोचा कि उनके डिपार्टमेंट की बड़ी किरक्री होगी उनके मंत्राले की बड़ी किरक्री होगी लिहाज अमरिंदर सिंग ने उस महिला आईएस से बात करके और च कैप्टन अमरिंदर सिंग को ये सवाल किया कि मीटू वाले इस मंत्री के खिलाब आपने क्या किया था अगर आपने इसके खिलाफ कारवाई नहीं की तो हम चंडिगड के मटका चौंक पर धरना देंगे परदर्शिन करेंगे सरकार के खिलाफ ये पंजाब सरकार के महिला यो की चेर परसन नहीं कह दिया यानि उस वक्ति ये माना गया कि अमरिंदर सिंग के इशारे पर ही ये सब कुछ हो रहा है क्योंकि चरंजीत सिंग चन्नी उनके खिलाफ बाकी चार मंत्रियों के साथ मोर्चा खोले हुए मेरे यानि जग्विंदर पट्याल देना झाल